So hey everyone, this is kd_kunal and this is the Skoda Slavia style 1.0 litre TSI manual transmission. गाड़ी काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक है, मतलब इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छी सेफ्टी के साथ साथ अच्छे अच्छे फीचर्स भी जो हैं, सारे नीडेड फीचर जो हैं वो आपको दे दिए जाते हैं। फुल डिटेल वीडियो होने वाला है, एंड तक वॉच करें। तो बात कर लेते हैं भाई सबसे पहले इसके की फॉब से। तो आपको की फॉब कुछ ऐसा देखने को मिलने वाला है जहां पे आपको फ्लिप की ऑफर कर दी जाती है एंड लॉक बूट को रिलीज़ करने के लिए एंड अनलॉक का बटन जो है ऑफर कर दिया जाएगा। ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपको फ्लिप की ऑफर कर दी जाती है। एंड गाड़ी ना इस कलर में, मतलब ये जो कलर है इसका लावा ब्लू कलर है जो कि सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट में आता है। ये इसका टॉप एंड वेरिएंट है, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होने वाला है। सबसे पहले तो आपका इसका बोनेट देखो यार, काफ़ी बढ़िया डिज़ाइन जो है बोनेट पे देखने को मिलेगा। एक प्रॉपर सेडान मतलब इसको कह सकते हो आप। सेंटर में आपको स्कोडा का लोगो जो है वो देखने को मिल जाता है। एंड ये देखो यहाँ पे शार्प शार्प से ये, ये दो जो है आपको एजेस देखने को मिल जाएंगी। एंड ग्रिल की मैं बात करूँ तो भाई ये देखो कितनी ज़्यादा जो है मैसिव ग्रिल जो है आपको देखने को मिलती है पियानो ब्लैक फिनिश में। एंड सराउंडिंग में आपको क्रोम ट्रीटमेंट भी ग्रिल के देखने को मिल जाता है, तो ये काफ़ी बढ़िया है। विड्थ गाड़ी की सत्रह सौ बावन एम एम की आ जाती है, यानी कि one seven five two M M की। बाकी एल ई डी बेस्ड आपको हेडलैम्प्स प्रोजेक्टर ऑफर कर दिए जाते हैं। डी आर एल्स भी जस्ट आपके जस्ट उसके नीचे देखने को मिल जाएंगे। काफ़ी ज़्यादा जो है अट्रैक्टिव इसके हेडलैम्प्स भी लगते हैं। आप खुद देखो और कमेंट करके बताओ। नीचे आपको इसके फॉग लैम्प्स प्लस ऊपर आप क्रोम का पार्ट देख सकते हो, हेडलैम्प मतलब फॉग लैम्प्स के जस्ट ऊपर। बाकी ये जो नीचे वाली लोअर ग्रिल है ना वो आपको मैट ब्लैक में दी जाती है। तो गाड़ी काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बाकी इस गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस आपको काफ़ी बढ़िया है, मतलब 179 एम एम कुछ का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। ये देख सकते हो इसके वाइपर्स की पोजीशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब भाई इस गाड़ी की लेंथ देखना यार एक सेकंड, ये देखो भाई कितनी ज़्यादा प्यारी लगती है यार। मतलब इस गाड़ी की लेंथ मिलती है आपको 4541 एम एम की, तो काफ़ी ज़्यादा शानदार है। बाकी हाइट गाड़ी में 1507 एम एम की मिल जाती है। तो ये सारे डायमेंशंस की मैंने बात तो कर ली आपसे। अब बात कर लेते हैं इसके टायर सेक्शन की। भाई अलॉय व्हील आपको दिया जाता है, यहाँ पे फ्रंट डिस्क रहने वाला है। 16 इंचेस में जो है आपको अलॉय व्हील्स दे दिए जाते हैं। ये देख सकते हो इसका साइज, जो कि अलॉय व्हील्स का डिज़ाइन भी मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। और मैंने इसका वो तो बता ही दिया आपको, ग्राउंड क्लियरेंस 179 एम एम का। स्कोडा की बैजिंग आपको फेंडर पे देखने को मिल जाएगी यहाँ पे। एंड सराउंडिंग में आपको chrome treatment, body coloured O R V Ms with turn indicators, ये देख सकते हो यहाँ पे आप। एंड डुअल टोन में है, कुछ ब्लैक भी, मैट ब्लैक कलर भी है। एंड यहाँ पे आपको क्रोम ट्रीटमेंट देखने को मिल जाएगा, स्ट्रिप देखने को मिल जाएगी। ऊपर इस वेरिएंट में आ जाता है आपका सनरूफ प्लस यहाँ पे पियानो ब्लैक कलर में शार्क फिन एंटीना आपको देखने को मिल जाता है।
तो मतलब गाड़ी जो है लुक्स में तो काफ़ी ज़्यादा भरपूर काम करा गया है स्कोडा की तरफ से। बाकी यहाँ पे आपको क्रोम ट्रीटमेंट मतलब स्ट्रिप देखने को मिल जाएगी डोर हैंडल्स पे एंड सेंसर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। बाकी ये देखो यहाँ पे भी आपको सेम एज वही देखने को मिलेगा एंड पीछे वाला आपको ड्रम ब्रेक मिलने वाला है, जैसा कि आप अभी मेरे सामने देख रहे हो। अब बात कर लेते हैं इसके फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो वो आपको 45 लीटर्स कुछ की दे दी जाती है। अभी इसको ओपन नहीं कर सकते यार। एंड ये देख सकते हो पीछे आपको defoggers and high mount stop lamp देखने को मिल जाता है। एंड ये देखो मतलब इसके एरोडायनामिक्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं यार। इसके वो स्लोपीनेस देखो आप गाड़ी की, जो विंडशील्ड है पीछे। एंड ये आपको स्कोडा की बैजिंग, टेल लाइट्स एलईडी में मिलती हैं भाई आपको। ये देख रहे हो आप, जो आपको सारा कुछ एलईडी में मिलने वाला है। स्लाविया की बैजिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी कंप्लीट, काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक है इसके पीछे से भी यार। एंड कैमरा जस्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ये देख सकते हो आप। एंड यहाँ पे आपको नंबर प्लेट के लिए लाइट्स भी दे दी जाती हैं। पीछे आपको रिफ्लेक्टर एंड ये बम्पर आप देख रहे हो पीछे वाला, जहाँ पे आपको मैट ब्लैक ट्रीटमेंट भी एंड क्रोम की स्ट्रिप भी देखने को मिल जाती है। एंड चलिए चलते हैं यहाँ पे को ड्राइवर साइड। तो यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर जो है वो देखने को मिल जाता है। एंड ये देखो भाई डुअल टोन में आपको दिया गया है, बीज एंड ब्लैक कलर में इंटीरियर। यहाँ पे आपको क्रोम ट्रीटमेंट में door handles and piano black finish, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक देने के लिए गाड़ी को। बाकी यहाँ पे पावर विंडो का कंट्रोल एंड लेदर में आपको सॉफ्ट टच दिया जाता है। यहाँ पे बोतल होल्डर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, स्पीकर की पोजीशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बाकी इसके एसी वेंट्स का डिज़ाइन मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। ये देखो भाई कितना ज़्यादा प्रीमियम है। बाकी ये गोल्डन गोल्डन सी स्ट्रिप जो है ना, इसके लुक्स को काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही है। ये वाली स्ट्रिप काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, ग्लॉसी ब्लैक फिनिश जस्ट उसके नीचे, मतलब कॉम्बिनेशंस जो हैं, कलर कॉम्बिनेशंस काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं। बाकी सीट को आप स्लाइड कर सकते हो, हाइट एडजस्टेबल तो नहीं कर सकते को ड्राइवर साइड को। चलिए चलते हैं गाड़ी के अंदर। अब बात कर लेते हैं भाई इस गाड़ी में जो आपको फीचर्स मिलते हैं ना काफ़ी ज़्यादा बढ़िया, उसके बारे में। तो सबसे पहले तो भाई डोर पे आपको देखने को मिलेंगे सारे के सारे पावर विंडोज़ के कंट्रोल्स एंड ORVMs को भी एडजस्टमेंट करने के कंट्रोल्स। बाकी लेदर में सॉफ्ट टच वगैरह सारे कुछ चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। डोर हैंडल्स की मैं बात करूं तो आपको यहाँ पे जो है क्रोम ट्रीटमेंट में देखने को मिलेंगे। बाकी पियानो ब्लैक फिनिश एंड ये सीट आपकी इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टमेंट के साथ आ जाती है यार। ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से आप एडजस्ट कर सकते हो सिंपली। तो ये सारी चीज़ें बढ़िया है। एंड यहाँ पे ये है मैनुअल ट्रांसमिशन, जो कि मैनुअल फॉर फन आप इसे कह सकते हो। एंड सारे कुछ पेडल्स वगैरह। एंड यहाँ पे आप बोनट ओपन कर सकते हो यहाँ से, यहाँ पे हेडलैम्प्स जो है वो ऑन कर सकते हो। एंड हेडलाइट लेवलर भी जस्ट उसके पास में देखने को आपको मिल जाएगा। एंड बैठ के मैं बात करूँ तो प्रॉपर एक सेडान, मतलब बहुत ही ज़्यादा जो है लो ग्राउंड क्लियरेंस पे आप इस पे बैठ सकते हो। मतलब इसमें बैठ के ना बहुत ज़्यादा ऐसा लगता है बिल्कुल ज़मीन पे बैठे हुए हैं, क्योंकि एक सेडान है। एंड ये देख सकते हो आप इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर वगैरह सारी कुछ चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी यहाँ पे।
इसमें ना मैं बताऊं आपका एनालॉग प्लस डिजिटल सारा कुछ जो है आप स्विच मतलब इसमें कर सकते हो। काफ़ी ज़्यादा शानदार फीचर्स के साथ आता है, क्योंकि ये जैसा कि आप अभी देख रहे हो गाड़ी में सारा कुछ बता रहा है, गाड़ी कितनी किलोमीटर चल गई है, कितना क्या माइलेज दे रही है, वो सारी कुछ चीज़ें आपको जहाँ पे शो हो जाएंगी। ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से सारे कुछ अलर्ट वगैरह ये सारा कुछ दे देगा, सारी कुछ वार्निंग, मतलब जब भी आपका डोर वगैरह ओपन होगा सारी कुछ ये वार्निंग भी आपको दे देगा। बाकी यहाँ पे आपको स्टीयरिंग व्हील पे मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स जो हैं वो मिल जाते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा शानदार स्टीयरिंग व्हील लगता है। एक सेकंड में आपको दिखाता हूँ, ये देखो कितना ज़्यादा बेहतरीन, मतलब ये देखो भाई कितने ज़्यादा मतलब piano black finish, chrome treatment, मतलब स्टीयरिंग व्हील को भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लुक देने की कोशिश की गई है। स्कोडा का लोगो सेंटर में देखने को मिल जाएगा। अब मैं बात कर लेता हूँ भाई सेफ्टी वाइज गाड़ी में क्या कुछ दिया जाता है आपको। तो गाड़ी में आपको सेफ्टी वाइज छः छः एयरबैग्स दे दिए जाते हैं, और क्या चाहिए यार, छः छः एयरबैग्स मिल रहे हैं। एंड ग्लोबल एनकैप में 5 स्टार रेटिंग मिल रही है। Tilt plus telescopic both adjustment के साथ स्टीयरिंग व्हील आता है। हेडलाइट लेवलर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। एंड ये देखो भाई लेदर रैप्ड टाइप पूरा स्टीयरिंग व्हील आपको दिया जाता है। यहाँ पे नीचे भी पियानो ब्लैक फिनिश दी जाती है। एंड इसमें बैठ के ना काफ़ी ज़्यादा लग्जूरियस फील आता है। यहाँ पे आपको टिकट होल्डर देखने को मिल जाता है, ये देख सकते हो जैसा कि आप मेरे सामने। एंड यहाँ पे आपको मिलती हैं लाइट्स वगैरह एंड ये पूरा का पूरा सनरूफ के कंट्रोल्स, यहाँ पे एलईडी लाइट्स मिलती हैं आपको। तो ये चीज़ें आपको इस गाड़ी में बेस मॉडल से ही मिल जाती हैं, एलईडी लाइट्स वगैरह अंदर की। यहाँ पे आपको मिल जाता है वैनिटी मिरर एंड ये आईआरवीएम आपका मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ नहीं है भाई, ऑटोमेटिक एडजस्टमेंट के साथ आता है। एंड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की मैं बात कर लूँ, यहाँ पे 8 नंबर ऑफ इसकी स्पीकर्स जो हैं वो मिल जाते हैं। 8 इंचेस का आपका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है जो कि Android Auto and Apple CarPlay support करता है, वायरलेस। यहाँ पे ऑटोमेटिक एसी आपको मिल जाता है, ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से आपका एसी रहने वाला है। तो मतलब काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। यहाँ पे आपको चार्जिंग के लिए पोर्ट्स जो हैं वो देखने को मिल जाएंगे। एंड फाइनली गियर बॉक्स भाई, वेंटिलेटेड सीट्स भी गाड़ी में आ जाती हैं जैसा कि आप अभी देख रहे हो, इनके कंट्रोल्स जस्ट गियर के पास में। एंड यहाँ पे ये है भाई इसका मतलब गियर बॉक्स जो कि 6 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स भाई काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने वाला है। यहाँ पे 12 we port आपको देखने को मिल जाएगा, ये देख सकते हो आप यहाँ पे। एंड आर्मरेस्ट जो है वो आपको स्लाइडेबल मिलता है। ये आपका स्पेस भी मतलब आप की वगैरह कुछ रख सकते हो इस गाड़ी में। मतलब ये देखो भाई मतलब कितना शानदार जो है वो केबिन लगता है इसका। एक सेकंड आपको वन टच पे ही ये जो है पूरा बंद हो जाता है इसका सनरूफ, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से वो भी। पीछे चलते हैं और बात कर लेते हैं इसके सेकंड रो के डोर के बारे में, मतलब डोर के क्या पूरे यार स्पेस के बारे में मैं बात करूँगा। तो सबसे पहले तो डोर को करते हैं भाई अनलॉक एंड ये देखो भाई इंटीरियर के आपको कलर कॉम्बिनेशन सेम एज वही देखने को मिलेंगे, बीच एंड ब्लैक कलर में। पावर विंडो का कंट्रोल आपको देखने को मिल जाएगा।
एंड नीचे आपको लेदर में सॉफ्ट टच दिया जाता है। आगे वाली सीट अभी फुल पीछे है एंड थोड़ी सी इंक्लाइन मतलब रिक्लाइन भी है। तो मतलब ये एक सेकंड मैं आपको इधर जाके बताता हूँ, वो पूरी फुल पीछे है, इतना पीछे करके कोई ड्राइव नहीं करता, बट स्टिल पता है मैं अभी भी बैठ के थोड़े बहुत दूर तो जा ही सकता हूँ। बाकी ये है इसका गाड़ी का फुल स्पेस भाई, नो डाउट काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन स्पेस है। पीछे आपको एसी वेंट्स जो हैं वो भी दे दिए जाते हैं, तो मतलब ये सारी चीज़ें आपको पीछे देखने को मिल जाएंगी। बाकी ये देखो भाई, शानदार डैशबोर्ड के साथ शानदार इंटीरियर एंड यहाँ पे आपको लाइट्स भी देखने को मिल जाएंगी जो कि एलईडी में दी जाती हैं। हैंडल बार वगैरह सारी कुछ चीज़ें एडजस्टेबल, सारे के सारे हेडरेस्ट आपको देखने को मिल जाएंगे गाड़ी में। और मैंने बता ही दिया एट नंबर ऑफ स्टेयरिंग मतलब स्पीकर्स आपको मिल जाते हैं, मैं बोल रहा हूँ स्टेयरिंग यार। <laughs> एंड चलते हैं भाई गाड़ी के बूट स्पेस के लेके बात कर लूँ तो गाड़ी में आपको 521 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है। बट उससे पहले आप यहाँ देखो, आपको आर्म रेस्ट मिलता है विद टू कप होल्डर्स, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। बाकी चलते हैं भाई और बात कर लेते हैं गाड़ी के इंजन के बारे में। तो एक सेकंड भाई, ये देखो सबसे पहले तो इस डोर को करते हैं लॉक और यहाँ से आप इंजन हुड इजीली ओपन कर सकते हो। सबसे पहले इसका इग्निशन वगैरह ऑफ कर दूँ मैं, एक सेकेंड। ये देखो भाई, तो सबसे पहले चलते हैं भाई इसके बूट पे। मैंने बूट आपको दिखाया नहीं था, तो एक सेकंड में आपको बूट भी दिखाई देता हूँ। तो यहाँ पे आपको 521 लीटर्स का बूट स्पेस मिल जाता है, जो कि यार ऑटोमेटिकली ये ओपन हो जाएगा, मतलब आपका बटन दबाते ही ये पूरा ओपन हो जाता है। एंड लाइट के साथ आपको मिलता है, लगेज लैंप आपको ऊपर देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको व्हील देखने को मिल जाएगा, स्पेयर व्हील। एंड काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, मतलब इसमें आप दो तीन लोग भर के ले जा सकते हो। <laughs> मतलब काफ़ी ज़्यादा स्पेस है, मतलब दो तीन, मतलब आप आराम से लोग बैठ बैठ के चेक कर सकते हैं इसका स्पेस, इतना ज़्यादा बेहतरीन है। बाकी इसका इंजन मिलता है भाई आपको 1.0 लीटर्स का, मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। 1.0 लीटर्स का T S I three cylinder engine आपको मिल जाता है, जो कि 114 बी एच पी पावर आपको निकाल के दे देगा पाँच से साढ़े पाँच हज़ार आर पी एम पे। एंड टॉर्क की मैं बात करूँ तो आपको 178 एन एम का टॉर्क निकाल के देता है, जो कि साढ़े सत्रह सौ से साढ़े चार हज़ार आर पी एम पर निकाल के दे देगा। बाकी इसकी माइलेज की मैं बात करूँ तो ट्वेंटी पॉइंट थर्टी टू की एम पी एल का माइलेज कंपनी क्लेम करती है। ड्राइविंग रेंज गाड़ी में 915 किलोमीटर तक की मिल जाती है। गाड़ी आपकी फ्रंट व्हील ड्राइव है। अब आपको इस गाड़ी से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो, आप नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो, वरना आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो। Thank you so much for watching this video. Video को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much.